इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Atorva 20 tablet स्टैटिन नामक दवाओं के समूह से संबंध रखता है। इसका उपयोग कोलेस्ट्रॉल को कम करने और हृदय रोगों के जोखिम को कम करने के लिए किया जाता है। कोलेस्ट्रॉल एक वसा पदार्थ है जो आपकी रक्त वाहिकाओं में बनता है और इससे संकुचन होता है, जिससे हार्ट अटैक या स्ट्रोक हो सकता है। Atorva 20 tablet एक व्यापक रूप से निर्धारित दवा है और इसे डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेने पर लंबे समय तक उपयोग के लिए सुरक्षित माना जाता है। इसे भोजन के साथ या खाली पेट लिया जा सकता है। आप इसे दिन में किसी भी समय ले सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि इसे हर दिन लगभग एक ही समय पर लें। उच्च कोलेस्ट्रॉल वाले अधिकांश लोग बीमार महसूस नहीं करते हैं, लेकिन आपकी दवा को रोकने से आपके कोलेस्ट्रॉल का स्तर बढ़ सकता है, जिससे हृदय रोग और स्ट्रोक का खतरा बढ़ जाता है। आपके कोलेस्ट्रॉल के स्तर की नियमित रूप से जांच होना आवश्यक है। यह दवा इलाज का केवल एक हिस्सा है, जिसमें स्वस्थ आहार, नियमित व्यायाम, धूम्रपान की समाप्ति, शराब का सेवन और वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए। इस दवा को लेते समय आप सामान्य तरीके से खाना खा सकते हैं, लेकिन अधिक वसा वाला खाना खाने से बचें। इस दवा के आम साइड इफ़ेक्ट्स में कब्ज, पेट फूलना, अपच और पेट दर्द शामिल हैं। ये आमतौर पर हल्के होते हैं और थोड़े समय के बाद गायब हो जाते हैं। अगर वे बने रहते हैं या आपको अपनी आंखों में पीलापन दिखाई देता है या बार बार मांसपेशियों में दर्द होता है तो डॉक्टर से परामर्श करें। लिवर की बीमारी जैसी स्थितियों में इस दवा का इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। इसके अलावा गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को यह दवा नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि यह विकासशील शिशु को नुकसान पहुंचा सकती है। डायबिटीज के मरीजों को इस दवा को लेते समय अपने ब्लड शुगर लेवल पर नज़र रखनी चाहिए, क्योंकि इससे ब्लड शुगर लेवल बढ़ सकता है। इलाज शुरू करने से पहले आपका डॉक्टर आपका लिवर फंक्शन चेक कर सकता है और उसके बाद नियमित रूप से इसकी निगरानी कर सकता है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, जिससे आपको भविष्य में और ऐसी वीडियो देखने को मिलती रहें। धन्यवाद।